हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं पोहे और मटर से एक ऐसी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ जिसके सामने कचौड़ी भी फेल हो जाएगी। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप पोहा लिया है। ये मेरा पोहा जो है पतला वाला है, आप कोई भी मोटा या पतला वाला ले सकते हो। इसे हम पानी से एक बार अच्छे से धो देंगे और पाँच मिनट के ढक के रख देंगे। उससे क्या होगा कि हमारा पोहा जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए हमारा पोहा कितना सॉफ्ट हो चुका है। तो हम पोहा को थोड़ा सा हाथ से हल्का सा मसल लेंगे। अब इसमें हम मटर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप ताज़ा मटर लिया है। मटर जो मार्केट में अब आसानी से मिलने लगी है, तो हमने आधा कप ताज़ा मटर को मिक्सी के जार में डाल करके उसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लिया है। बिना पानी डाले हुए उसे डालेंगे। साथ ही यहाँ पे आधा कप कद्दूकस किया हुआ पत्ता गोभी डालेंगे। एक प्याज को बारीक काट के डालेंगे। साथ ही एक से दो हरी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। अब इसमें मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के आलू को उबाल के ठंडा कर लिया था और उसे कद्दूकस करके डाला है। नमक अपने बिल्कुल स्वाद के अनुसार डालेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे मसाले डालेंगे। तो मसाले में मैंने एक छोटी चम्मच सब्जी मसाला का पाउडर लिया है। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे और मिर्ची पाउडर बिल्कुल अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। अब इसमें हम चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। इससे जो है स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अब इन सभी को हम एक साथ मिला लेंगे। यहाँ पे हमें पानी डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बिना पानी डाले ही ये आराम से इकट्ठा हो जाता है। तो ये देखिए हमने इसे एक बॉल के शेप की तरह तैयार करके रख लिया है। अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करना। अब इसमें से हम छोटे-छोटे साइज का एक बॉल तैयार करेंगे और उसे फिर हम हल्का सा प्रेस करके tikki का शेप दे देंगे। तो इस तरह से हम सारे tikki तैयार कर लेंगे। इसमें से आपके दस tikki आराम से बनके तैयार हो जाएंगे। अब इन tikki के ऊपर हल्का सा हम सफ़ेद तिल डाल देंगे, जिससे कि इसका लुक भी अच्छा आएगा। साथ ही तिल जो है सर्दियों के दिन में खूब खाया जाता है, तो आप इस तरह से ज़रूर डालिएगा। ये हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो तिल डालने के बाद हल्का सा हाथ से इसे हम प्रेस कर देंगे। अब हम एक तावा लेंगे और तावा के ऊपर बिल्कुल ज़रा सा हम तेल डालेंगे। तो यहाँ पे मैं सरसों तेल यूज कर रही हूँ। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं जो आप रेगुलर अपने खाना में यूज करते हैं। तो मैंने यहाँ पे बहुत ही कम तेल डाला है और उसे पूरे तवे पे अच्छे से फैला देंगे। जैसे ही तेल हमारा गर्म हो जाएगा, हम इन टिक्कों को डाल करके धीमी आंच पर अलट पलट के हम दोनों तरफ से करारा होने तक सेकेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इसे फ्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे बिल्कुल हेल्दी रूप में बनाया है, तो मैंने इसीलिए यहाँ पे कम तेल का यूज किया है।
तो इस तरह से देखिए हमारा जो है tikki बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। कितना खूबसूरत इसका कलर भी आया है। और जब आप इस तरह से मटर की ये tikki बनाएँगे तो आप मटर की कचौड़ी खाना भूल जाएँगे। बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी होती है। झट से आप इसे बनाकर अपने बच्चों को tiffin box में दे सकते हैं, अपने हस्बैंड को लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं, शाम में snacks के तौर पे भी आप बना के इसे इंजॉय कर सकते हैं। अपने फेवरेट चटनी के साथ इंजॉय करें। पसंद आया हो तो प्लीज़ सपोर्ट करना। खुश रहें, स्वस्थ रहें।